हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम बात करने वाले एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने हमसे कमेंट करके पूछा हुआ है कि उनको जानना है कि मुझे 10 लाख रुपए का home loan लेना है, वो भी 10 सालों के लिए, तो मेरी जो महीने की किस्त कितनी बनेगी और टोटल इंटरेस्ट हमको कितना पे करना पड़ेगा। उनको ये भी जानना है कि कौन सी ऐसी Best Bank है जिससे वो home loan ले सकते हैं, किस बैंक में इस समय home loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट सबसे कम चल रहा है। तो डिटेल में इंफॉर्मेशन हम देने वाले हैं इस वीडियो में, तो वीडियो को जो है पूरा आखिर तक वॉच करेंगे। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे आ जाते हैं अपने बेस्ट ईएमआई calculator पे, जहां पे उनको जानना है कि मुझे 10 लाख रुपए का home loan लेना है, वो भी 10 सालों के लिए। तो यहाँ पे home loan में हमने सबसे पहले अमाउंट डाल दिया 10 लाख रुपए का और loan tenure हमने सेलेक्ट कर लिया 10 साल के लिए। अब जहां पे रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात आती है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए हम कुछ टॉप बैंक देखेंगे, देखेंगे किसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट सबसे कम चल रहा है। तो टोटल तीन कैटेगरी में जो यहाँ पे लोन मिलता है, एक है अगर आप 30 लाख रुपए तक का लोन ले रहे हो, फिर 30 लाख से 75 लाख का लोन ले रहे हो और, और फिर 75 लाख के ऊपर का लोन ले रहे हो, तो उसके हिसाब से रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है थोड़ा अलग चलता है। जैसे कि बैंक ऑफ बड़ौदा में अगर आप देख सकते हो, क्योंकि अभी हमको ले 10 लाख रुपए का लोन, जो कि हम इस कैटेगरी में आएंगे 30 लाख के अंदर वाला, तो बैंक ऑफ बड़ौदा में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग हो रही है 8.60 से हो रही है। पंजाब नेशनल बैंक में 8.65 से, पंजाब एंड सिंध बैंक में 8.85% से, और स्टेट बैंक में इस समय जो है लोएस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है जो कि आपका 8.5% चल रहा है। अगर आपका देखिए सिविल स्कोर बहुत ज्यादा अच्छा है, आपकी जो है मंथली सैलरी अच्छी है, आप गवर्नमेंट जॉब वगैरह करते हो, तो आपको जो बैंक होगी वो कम से कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आराम से जो है home loan प्रोवाइड कर देगी। तो हमने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे मान लिया वो सबसे लोएस्ट वाला मान लिया, जो कि है 8.5%, जो कि चल रहा है एसबीआई में। तो यहाँ पे हम आके रेट ऑफ इंटरेस्ट सबसे पहले हम डाल देते हैं 8.50। जो सब्सक्राइबर था उन्होंने पूछा था कि 10 लाख का home loan लेना है 10 साल के लिए और सबसे लोएस्ट interest rate जो हमने माना है 8.5%, और वो आपके सिविल स्कोर के हिसाब से डिपेंड करेगा आपको किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर बैंक जो है home loan प्रोवाइड करेगी। तो आपकी जो मंथली ईएमआई बनेगी वो बनेगी आपकी बारह हजार तीन सौ निन्यानवे रुपए की। टोटल इंटरेस्ट आपको जो पे करना पड़ेगा वो करना पड़ेगा चार लाख सत्तासी हजार आठ सौ अट्ठाईस रुपए। टोटल पेमेंट आपको करनी होगी चौदह लाख सत्तासी हजार आठ सौ अट्ठाईस रुपए की। तो इस तरीके से आप चेकआउट कर सकते हो यहाँ से डिटेल में अपना मंथली ईएमआई कितना बनेगा, उतना आपको बैंक को एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा इंटरेस्ट। तो यहाँ पर देख सकते हो जैसे कि प्रिंसिपल लोन अमाउंट जो आपने 10 लाख का लिया है वो आपका 67.2% है। वहीं जो टोटल इंटरेस्ट जो आप चुका रहे हो यहाँ पे चार लाख सत्तासी हजार आठ सौ अट्ठाईस रुपए का, वो आपका इंटरेस्ट हो जाएगा 32.8%। तो देखिए डिटेल में इंफॉर्मेशन आपको इस ईएमआई calculator पर मिलेगी। और भी जैसे नीचे आएगा तो यहाँ पे ईएमआई शेड्यूल का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो ईएमआई शेड्यूल मान लीजिए कि जुलाई महीने से ही मेरी फर्स्ट ईएमआई जो है जाने वाली है। तो यहाँ देखिए जुलाई महीने से 2023 में पूरा दिसंबर महीने तक आपको जो principal amount देना पड़ेगा वो देना पड़ेगा बत्तीस हजार रुपए और इंटरेस्ट आपको टोटल देना पड़ेगा इकतालीस हजार। तो टोटल पेमेंट जो 2023 में आपको पूरी करनी होगी वो करनी होगी चौहत्तर हजार तीन सौ इक्यानवे। ऐसा आप 2024 में देख सकते हो प्रिंसिपल और इंटरेस्ट क्या बनेगा, टोटल पेमेंट क्या बनेगी। ऐसे जितने साल के लिए, जैसे यहाँ पे मैंने 10 साल के लिए लोन लिया तो दसों साल का मुझे प्रिंसिपल और इंटरेस्ट बता देगा कि क्या क्या लगेगा। तो आप इस ग्राफ को जो है डिटेल में यहाँ पे स्टडी कर सकते हो इस वेबसाइट पे।
नीचे आएगा तो यहाँ से आप जो किसी भी ईयर के अपने किसी भी मंथ का जो है यहाँ पे प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अलग अलग चेकआउट कर सकते हो। जैसे कि 2023 में देखिए मुझे जुलाई महीने में जो मेरा प्रिंसिपल होगा वो होगा 5315 और इंटरेस्ट जो होगा मेरा होगा सात हज़ार तिरासी। तो टोटल पेमेंट आपकी जो EMI आपकी बन रही थी जो बनेगी आपकी बारह हजार तीन सौ अट्ठानवे रुपए की, और आपका बैलेंस अमाउंट जो बचेगा वो बचेगा नौ लाख चौरानवे हजार रुपए का। तो आपने इस महीने कितने, कितना परसेंट जो है अपने लोन अमाउंट का चुका, चुका दिया है, तो 0.53% आपने अपने लोन अमाउंट का अब तक चुका दिया है जुलाई महीने में। ऐसे आप किसी भी ईयर के किसी भी मंथ का जो है यहाँ से डिटेल में इंफॉर्मेशन देख सकते हो और चाहो तो इसका प्रिंट भी आप निकाल सकते हो। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप भी first time home loan, personal loan या कार लोन लेने जा रहे हो तो अपनी सबसे पहले आप अपनी मंथली EMI और टोटल इंटरेस्ट कैलकुलेट करके जरूर देख लीजिएगा कि आपकी महीने की सैलरी के हिसाब से आपकी कितनी महीने की EMI कटेगी और टोटल आपको इंटरेस्ट कितना पे करना पड़ेगा। तो इस emi calculator पे आप विजिट करना मत भूलेगा। अब हम आपको बताने वाले हैं कि यहाँ पे home loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है टॉप बैंक्स में। तो यहाँ पे हम स्टेट बैंक तक आ चुके थे। तो यूनियन बैंक में देखिए भी, यूनियन बैंक में भी साढ़े आठ परसेंट से स्टार्टिंग और maximum ten point seven five percent तक जाता है। बैंक ऑफ इंडिया 8.45 है, यूको बैंक 8.45 है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र 8.60 है, केनरा बैंक 8.85 और इंडियन ओवरसीज बैंक 8.85 है। तो ये आपको कुछ टॉप पब्लिक सेक्टर की बैंक्स है जिसमें देख सकते हो आपको home loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चला। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कुछ टॉप प्राइवेट सेक्टर की बैंक जिसमें home loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट समय क्या चल रहा है। तो प्राइवेट सेक्टर में जैसे आती है बैंक है कोटक महिंद्रा बैंक 8.75 से स्टार्टिंग है, आईसीआईसीआई बैंक 9%, एक्सिस बैंक भी 9%, Karur Vysya bank 9.23%, south Indian bank 9.85, Karnataka bank 8.75, federal bank 10.15, Dhanlaxmi bank 9.35, Tamil Nadu mercantile bank 9.35, Bandhan bank 9.15, RBL bank 9.15। तो ये देखिए कुछ टॉप प्राइवेट सेक्टर की बैंक है जो आपको किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर home loan प्रोवाइड कर रही वो आप देख सकते हो। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं कुछ टॉप हाउसिंग फाइनेंस कंपनी जो आपको home loan प्रोवाइड करती है और उसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका क्या चलता है। तो सबसे पहले जो आता है एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस नाम आता है, 8.50 से यहाँ पे स्टार्टिंग होगी। एचडीएफसी बैंक 8.50 से स्टार्टिंग होगी। टाटा कैपिटल हाउसिंग फाइनेंस 8.60 है, बजाज हाउसिंग फाइनेंस 8.5% है, पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस 8.75 है, रेपको होम फाइनेंस 9.80 है, जीआईसी हाउसिंग फाइनेंस 8.80 है, इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस 8.75 है, आदित्य बिरला कैपिटल 8.80 है, ICICI home finance 9.20, Godrej housing finance 8.64, L and T housing finance 8.60। तो ये आप देख सकते हो कुछ टॉप हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है जो आपको home loan प्रोवाइड करते हो, किस रेट ऑफ इंटरेस्ट करती है वो भी आप देख सकते हो। सब्सक्राइबर तो उन्होंने पूछा था कि मुझे 10 लाख का home loan चाहिए 10 सालों के लिए, तो मेरी महीने की EMI और टोटल इंटरेस्ट क्या बनेगा, जो हमने आपको कैलकुलेट करके बताया। और यहाँ पे हमने कुछ टॉप ऐसे बैंक्स बताए हैं जिसमें पब्लिक सेक्टर की बैंक है, प्राइवेट सेक्टर की बैंक है और कुछ हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है जो आपको home loan प्रोवाइड करती है, किस रेट ऑफ इंटरेस्ट करती है, तो यहाँ पे आप जो है चेकआउट कर सकते हो। अब हम आपको बताने वाले एक ऐसी वेबसाइट के बारे में जहां से आप किसी भी बैंक के लोन के ऑफर वगैरह चेकआउट कर सकते हो। तो आप इस वेबसाइट पर विजिट करना मत भूलिएगा। यहाँ पे आपको कुछ बेस्ट ऑफर दिख जाएंगे। सबसे पहले तो यहाँ पे home loan की एलिजिबिलिटी आप अगर आपको चेकआउट करनी है, आप यहाँ से home loan की अपनी एलिजिबिलिटी पांच मिनट के अंदर जो है चेकआउट कर सकते हो। कुछ इन्फॉर्मेशन वगैरह आपको यहाँ पे डालनी पड़ेगी। फिर यहाँ पे home loan हो गया, पर्सनल लोन हो गया, इसके ऑफर वगैरह चल रहे हैं जिसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट आप देख सकते हो क्या चल रहा है। अगर आपको क्रेडिट कार्ड लेना है आईसीआईसीआई बैंक का, वो आप यहाँ से डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। बाइक इंश्योरेंस लेना है वो आप यहाँ से देख सकते हो, उसके ऑफर वगैरह चल रहे हैं। एसबीआई क्रेडिट कार्ड के ऑफर चल रहे हैं जिसको आप यहाँ से डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पे आपको हर बैंक का home loan हो गया, पर्सनल लोन हो गया, कार लोन हो गया, टू व्हीलर लोन हो गया, एजुकेशन लोन, सेविंग अकाउंट और क्रेडिट कार्ड, इन सब के आपको ऑफर वगैरह के लिंक इस वेबसाइट पर मिल जाएंगे। और अगर आपको डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई भी करना है तो भी आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हो, आपके लिंक वगैरह सब इस वेबसाइट पर आपको अवेलेबल है। तो इस वेबसाइट का भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। तो I hope हमारी इन्फॉर्मेशन अगर आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके भी बता सकते हो आगे आप किस लोन के बारे में हमसे डिटेल में जानना चाहते हो तो हमारे किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।